नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम दिस्कस करेंगे कि लेमैक M टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, लेमैक M टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और लेमैक M टैबलेट की वज़र से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे कि लेमैक M टैबलेट को लेते समय क्या क्या सावधानिया रखनी चाहिए, लेमैक M टैबलेट के अंदर दो दवाओं का कॉंबिनेशन होता है, लेमैक M टैबलेट के अंदर सौल्ट कंपोजिशन लिवोसेट्रिजीन 5MG और मॉन्टेलुकास्ट 10MG होता है, लिवोसेट्रिजीन एक अंटिहिस्टामिन ड्रग क्लास की दवा है, जिसका उप्योग स सर्दी जुखाम नजला और एलरजी के लक्षणों से राहत पाने के लिए किया जाता है, और मॉन्टेलुकास्ट अस्थमा की वज़े से होने वाले लक्षणों जैसे सांस सूलना, सांस लेने में दिक्कत होना और सांस लेते समय सीटी जैसी आवाज आना आदी लक्षणों को नियंतरन करने वर रोकने में मदद करती है, लेमैक M टैबलेट का उप्योग अस्थमा होने पर सर्दी जुखाम नजला और एलरजी के लक्षणों को ठीक करने के लिए लेमैक M टैबलेट का उप्योग किया जाता है, एलरजी या नजला के लक्षण जैसे नाक से पानी बहना, आंखों से पानी आना, आक, नाक या गले में खुजली होना, छींग आना और शरीर पर कहीं खुजली होने पर आधी लक्षणों से राहत पाने के लिए लेमैक M टैबलेट का उप्योग किया जाता है, डॉक्टर क्रोनिक अर्टिकेरिया होने पर यानि तवचा पर पुरानी खुजली की समस्या होने पर तवचा पर एलर्जी होने पर और तवचा पर रैशेस होने पर भी लेमैक M टैबलेट को लेने की सला दे सकता है। अब हम डिसकस करेंगे की लेमैक M टैबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है। लेमैक M टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। इसलिए आपको लेमैक M टैबलेट को आपके डॉक्तर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे कि लेमैक M टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। लेमैक M टैबलेट के साथ आपको शराप का सेवन नहीं करना चाहिए। वैसे ज्यादातर व्यक्तियों में ले मैक M टैबलेट को लेने के बाद ज्यादा नींद नहीं आती है लेकिन यदि किसी व्यक्ति को ले मैक M टैबलेट को लेने के बाद नींद अधिक आती है अभी इसके बारे में परियाप डेटा अवेलेबल नहीं है कि लेमैक M टैबलेट प्रेगनेंट महिलाओं को नुकसान पहुँचाती है या नहीं। इसलिए ज्यादातर डॉक्तर प्रेगनेंट महिलाओं को लेमैक M टैबलेट को न लेने की ही सलाह देते हैं। और स्तनपान करा रही महिलाओं में लेमैक M टैबलेट मा के दूद के जरीए बच्चे तक पहुँच सकती है और दूद पीने वाले बच्चे में साइड इफेक्स पैदा कर सकती है। इसलिए स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए लेमेक M टैबलेट का सेवन करना रेक्मेंडेड नहीं है। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका लेमेक M टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।